जम्मू कश्मीर के राजौरी में आज आतंकियों ने सेना के कैंप के बगल में शौर्य चक्र विजेता purushottam kumar के घर पर ग्रेनेड फेंका। ग्रेनेड फटने से purushottam kumar के चाचा बुरी तरह घायल हुए हैं, जिन्हें आर्मी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हमले में सेना का जवान भी घायल हुआ है। हमला सुबह करीब सवा 3 बजे किया गया, लेकिन समय रहते सेना के वीर जवानों ने हमले को नाकाम कर दिया और आतंकियों को घर में घुसने नहीं दिया गया, बल्कि उन्हें खदेड़ दिया गया। कैंप के पीछे लगते जंगल में सर्च ऑपरेशन चलाया गया। मीडिया रिपोर्ट्स में एक आतंकी के मारे जाने की खबर बताई जा रही है। हमले के बाद सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके की घेराबंदी कर ली और बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान शुरू किया। अभी भी रह रहकर वहां फायरिंग चल रही है। आप सोच रहे होंगे कि आखिर parshottam kumar के घर पर आतंकियों ने क्यों हमला किया, तो चलिए इसका हम जवाब आपको बताते हैं। दरअसल parshottam kumar शौर्य चक्र विजेता हैं। 5 जुलाई को ही उन्हें अवार्ड देकर सम्मानित किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने एक अलंकरण समारोह में उन्हें अवार्ड प्रदान किया। Parshottam kumar village defence guard भी हैं और रक्षा समिति के सदस्य हैं। parshottam kumar राजौरी जिले में खेतीबाड़ी का काम संभालते हैं। 5 अगस्त 2003 को वे अपने परिवार के साथ जंगल में लकड़ी चुन रहे थे। तभी उन्होंने हथियारों से लैस दो संदिग्ध लोगों को देखा। दो संदिग्धों को देखते हुए उन्होंने तुरंत इसकी सूचना ग्राम रक्षा समिति, पुलिस और सेना को दी। इस दौरान उन्होंने अपने हथियार भी उठा लिए। जब सुरक्षा बल घेराबंदी कर रहे थे, उस दौरान purushottam kumar ने अपनी जान की बिल्कुल परवाह नहीं की और अपने अदम्य साहस से उन आतंकियों का पीछा किया। जब वे आतंकियों के करीब पहुंचे तो उन्हें ललकारा और सुरक्षा बलों के आने तक दोनों आतंकियों को घेरे रहे। उनकी इसी बहादुरी की वजह से एक आतंकवादी मारा गया। उनके सूझबूझ, साहस और उत्कृष्ट रणनीतिक कौशल की वजह से ही उन्हें शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है। समझा जा रहा है कि आतंकी parshottam kumar से ही अपने साथी की मौत का बदला लेने आए थे। इसके साथ ही वे ग्राम रक्षा समिति के सदस्यों को भी यह मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं जो इन दिनों आतंकियों के सफाई के लिए सेना के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। parshottam kumar आतंकियों के निशाने पर किस तरह थे, इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता प्रदीप दत्ता।
हमारे बहादुर और चौकस सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी हमले को नाकाम कर दिया। आज सुबह तीन बज के दस मिनट पर आतंकवादियों ने purushottam kumar, जो कि विलेज डिफेंस कमेटी मेंबर हैं, उनके घर पर हमला किया। उस टाइम पे आर्मी का जो कैंप हाल ही में जिसे बनाया गया है, उस आर्मी कैंप से फायरिंग हुई, जिसकी वजह से आतंकवादियों को वहां से भागना पड़ा। आतंकवादियों ने ग्रेनेड भी दागे, जिसमें purushottam kumar के अंकल जो कि बासठ वर्ष के हैं, उन्हें स्प्लिंटर इंजरी लगती है, लेकिन उनकी कंडीशन स्टेबल बताई जाती है। ये purushottam kumar वही शख्स है जिन्होंने पिछले साल अपनी बहादुरी और सूझबूझ का दिखाते हुए एक पाकिस्तानी आतंकवादी को मार गिराया था। ये अपने इलाके गुंडख्वास में जब लकड़ियां इकट्ठी करने के लिए अपने परिवार के साथ गए थे, वहां पाकिस्तान के आतंकवादी मूवमेंट कर रहे थे। जैसे ही उन्होंने आतंकवादियों को देखा, उन्होंने फायरिंग कर दी और आतंकवादियों को एंगेज किया और उसमें एक आतंकवादी को मार गिराया था। ये वो आतंकवादी संगठन था जो उस समय एक साथ ही में एक आर्मी कैंप पे हमला करने की साजिश रच रहा था। इस तरीके से उन्होंने बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया था। उसकी वजह से purushottam kumar को इसी हाल ही में शौर्य चक्र अवार्ड किया गया, उससे शौर्य चक्र से नवाजा गया। तो यानी कि purushottam kumar को टारगेट करने की साजिश पूरी तरह से नाकाम कर दी गई। ये इलाका गुंडख्वास का इलाका है जो कि रजौरी में पड़ता है, काफी दूर दराज का इलाका है। बताया जाता है कि तीन से चार के करीब आतंकवादी गुंडख्वास इलाके में आते हैं। तीन बज के दस मिनट पर कोशिश करते हैं purushottam kumar के घर पर हमला करने की, ताकि purushottam kumar को मार गिराएं, लेकिन उसमें पूरी तरह से नाकाम हो जाते हैं, क्योंकि पास ही में आर्मी जो कैंप है वहां से फायरिंग होती है। उसके साथ साथ जो पुलिस पोस्ट है उसकी वहां से भी जवाबी कार्रवाई होती है। बताया जाता है कि एक आतंकवादी इस समय जख्मी है और जंगल के इलाके में छुपे हुए आतंकवादी और सुरक्षा बलों के बीच में मुठभेड़ जारी है, लगातार फायरिंग हो रही है और आतंकवादी इस समय पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो कॉर्डन तोड़कर भागे, लेकिन हमारे सुरक्षा बल उन्हें फटकने नहीं दे रहे। इस समय ताबड़तोड़ फायरिंग दोनों तरफ से चल रही है। ये जंगल का इलाका मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये जंगल का इलाका है जहां पे आतंकवादी इस समय छुपे हुए हैं और वहां पे फायरिंग चल रही है।
वहीं parshottam kumar पर हुए हमले के बाद रक्षा विशेषज्ञों का यह मानना है कि अब ग्राम रक्षा समिति के सदस्यों को सशक्त किया जाना चाहिए।
कि ऐसा है कि ये जो चालीस पचास के जो टेररिस्ट हैं यहाँ पे अभी पीर पंचाल के अंदर, इनका जो काम है वो यही है कि आईएसआई के जो इशारे हैं कि आप भाई यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों के बीच में दहशत फैलाएं। और इसी संदर्भ में अब ये अटैक हुआ है यहाँ पे। इससे पहले आपने देखा कैसे पहले भी रियासी में हुआ, मछेड़ी में हुआ, डोडा में हो रहा है, पर ये जो वीडीसी के मेंबर पे घर के ऊपर अटैक है, ये साफ दिखाता है कि ये लोग घबरा गए हैं, क्योंकि अब वीडीसी इसको एम्पावर हो गया है। अब ये चाहते हैं कि वीडीसी इसके ऊपर प्रेशर पड़े ताकि वीडीसी जो है ना तो वो रिएक्ट करें और ना ही वो आगे आए उसके लिए जो है जो एंटी टेररिस्ट ऑपरेशंस के अंदर। मैं तो कहता हूं कि गवर्नमेंट को वीडीसी को और स्ट्रेंथन करना चाहिए, इनको सोफिस्टिकेटेड आर्म देने चाहिए, साथ में इनको वायरलेस सेट देने चाहिए ताकि इंटर कम्युनिकेशन हो आपस में वीडीसी के अंदर और साथ में जो सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ हो कम्युनिकेशन, ताकि इमीडिएटली सिक्योरिटी फोर्सेज और जो बाकी वीडीसी हैं उनको पता लगे कि क्या हो रहा है किसी के घर पे या कैसे ये टेररिस्ट अटैक कर रहे हैं, और ताकि उनके ऊपर कंबाइंड एक्शन हो सके। जितनी जल्दी ऐसा होगा उतना ही ये जल्दी जो है ये टेररिस्ट जो है न्यूट्रलाइज होंगे।
जम्मू में बढ़ते आतंकी घटनाओं के मद्देनजर सेना बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन चला रही है और हिट एंड रन की रणनीति अपनाने वाले आतंकियों को घेर कर उन्हें मिट्टी में मिलाने का अभियान भी चलाया जा रहा है। आज purushottam kumar के घर से आतंकियों को जिस तरह से सेना ने खदेड़ा, वह इस बात का प्रमाण है कि सेना इन आतंकियों को मिट्टी में मिलाने का अभियान बहुत ही तेजी से चला रही है। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।